Good morning friends. तो Prelims Booster का पहला टॉपिक देखते हैं जो कि है बॉन्ड यील्ड्स। तो बॉन्ड यील्ड जो है वो न्यूज़ में क्यों चल रहा है? Because bond yields जो है वो अब ड्रॉप होने लगी हैं। हमने भी फर्स्ट वीक ऑफ अप्रैल में देखा था ना कि गवर्नमेंट ने RBI ने जो है GSAP programme चलाया था, जिसके तहत जो है RBI was purchasing government security so that जो ये बॉन्ड यील्ड जो बहुत बढ़ गई थी, जिसकी वजह से गवर्नमेंट को बोरोइंग करने में दिक्कत होनी है, उसको कम करने के लिए GSAP programme चलाया गया था। ठीक है, तो अब ये बॉन्ड यील्ड होती क्या है, इसको भी थोड़ा सा हम देख लेते हैं। अब ना जो बॉन्ड के प्राइजेस होते हैं और जो बॉन्ड की यील्ड होती है, दोनों ऑपोजिट डायरेक्शन में चलते हैं। तो अब बॉन्ड यील्ड क्या है? ठीक है, बॉन्ड यील्ड बेसिकली आपको समझ लो जैसे आपको इंटरेस्ट मिलता है ना, वो है बॉन्ड यील्ड, बेसिक भाषा में अगर समझा जाए तो। ठीक है, और जो बॉन्ड प्राइसेस है वो समझ लो आपका जो फिक्स्ड डिपॉजिट है, ठीक है, वो आपका जितना अगर 1 लाख रुपए आपने जमा कराए हैं उस पर 10% इंटरेस्ट मिल रहा है, तो आपकी यील्ड कितनी है, 10%, और जो आपका बॉन्ड जो प्राइस है वो आपने 1 लाख जमा कराया तो वो 1 लाख वापस मिलेगा आपको। ठीक है, लेकिन आपको एक कंफ्यूजिंग लगेगा सुनने में कि बॉन्ड यील्ड और बॉन्ड प्राइसेस जो है वो ऑपोजिट डायरेक्शन में कैसे मूव होते हैं, कि मतलब जब बॉन्ड यील्ड जब ज़्यादा बढ़ गई है, जब इंटरेस्ट ज़्यादा जो है बढ़ गया है, तो प्राइसेस तो ज़्यादा नहीं होने चाहिए, क्योंकि जो है लोग ज़्यादा खरीदेंगे, क्योंकि जब अगर इंटरेस्ट ज़्यादा मिल रहा है तो। ठीक है, फिर ऐसे ही आपको लगेगा कि बॉन्ड यील्ड जो है अगर उसको वो कम हो रही है, अगर इंटरेस्ट कम हो रहा है तो प्राइसेस जो है वो नीचे जाने चाहिए, because जो लोग हैं वो उसमें इन्वेस्ट नहीं कर रहे हैं, नहीं करेंगे, क्योंकि जो है इंटरेस्ट कम मिल रहा है। But no, this is not the logic. Logic बिल्कुल डिफरेंट है। आपने गवर्नमेंट से बॉन्ड खरीदा 1 लाख रुपए का, ठीक है, अब उसको आप मार्केट में ट्रेड कर रहे हो। अब मार्केट में अगर बॉन्ड यील्ड जो है वो कैसे डिसाइड होती है, मार्केट रेट्स के ऊपर डिसाइड होती है कि मार्केट जो है वो डिसाइड करती है कि बॉन्ड यील्ड आपको इंटरेस्ट कितना मिलेगा। ठीक है, अब बेसिकली जब बॉन्ड यील्ड मतलब अगर इंटरेस्ट रेट कम हो रहा है तो इसका मतलब क्या हुआ, जब अब नहीं, चलो पहले आप बॉन्ड यील्ड गो अप का आप एग्जांपल समझते हैं कि यील्ड अगर बहुत ज़्यादा मार्केट में बढ़ रही है, इंटरेस्ट उस पर बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है, तो इसका मतलब क्या हुआ कि प्राइजेस कम हो रहे हैं। अब ये कैसे हो रहे हैं कि अब जो है मार्केट में उसकी जो बॉन्ड है उसकी डिमांड ही नहीं है, लोग खरीदना ही नहीं चाहते, तो आपको जो है जो इन्वेस्टर्स हैं जो कि जिनके पास बॉन्ड है वो उनको ज़्यादा इंटरेस्ट देना पड़ रहा है कि भाई हमसे ज़्यादा इंटरेस्ट ले लो, लेकिन हम आप हमको पैसा दे दो। ठीक है, तो जो बॉन्ड है उसकी डिमांड कम है, उसी की वजह से प्राइजेस कम हो रहे हैं। उन प्राइजेस को कम हो रहे हैं तो अब जो है कम हो रहे हैं, उसको कंपनसेट करने के लिए बॉन्ड यील्ड बढ़ रही है, लोग ज़्यादा इंटरेस्ट देने को तैयार हैं। विजय माल्या is saying कि आप मुझे जो है लोन जो है आपने मेरे को लोन जो देना है वो 10% इंटरेस्ट में मैं आपको वापस दूंगा, 5% की बजाय आप मुझे लोन 100 के बजाय चाहे 90 रुपये का लोन दे दो, ठीक है। ये बेसिक आपको तरीका समझाने का आपको मैंने अपनाया है कि मार्केट में डिमांड कम है, मतलब जो है लोग उसको खरीदना ही कम चाहते हैं उस बॉन्ड को, सो तभी जो है जो लोग हैं वो उसको कम प्राइस पर भी बेचने को तैयार हो गए हैं, ठीक है, और ज़्यादा इंटरेस्ट भी देने को तैयार हो गए हैं। इसका मतलब क्या है, मार्केट में बॉन्ड की डिमांड कम हो गई है। तो ये सिचुएशन इस टाइम पर प्रिवेल कर नहीं, इसकी ऑपोजिट सिचुएशन इस टाइम पर प्रिवेल कर रही है कि मार्केट में बॉन्ड्स की डिमांड ज़्यादा हो गई है, उसी की वजह से जो है बॉन्ड यील्ड वो है वो नीचे चली गई है, ठीक है। मतलब विजय माल्या जो है, या आप समझ लो कोई अब अच्छा एग्जांपल ले लेते हैं जो जिसकी जो फाइनेंशियल सिचुएशन अच्छी है, समझ लो अंबानी है, ठीक है। अंबानी कह रहा है मुझे तो पैसा चाहिए ही नहीं, मैं क्यों बोरो करूंगा मार्केट से, अगर तुम मुझे कम इंटरेस्ट पर लोन दे रहे हो 2% पे या 1% पे, तब मैं लेने को तैयार हूं। इसका मतलब क्या है कि प्राइसेस are going up, मतलब लोग ज़्यादा डिमांड कर रहे हैं बॉन्ड की और कम रेट पर भी खरीदने को तैयार हैं, ठीक है। तो मतलब प्राइसेस गो अप मतलब डिमांड ज़्यादा है, जब किसी भी चीज़ की डिमांड ज़्यादा होती है तो प्राइस उसके ऊपर बढ़ जाते हैं, ठीक है, और बॉन्ड यील्ड नीचे चली जाती है, मतलब लोग उसमें जो इंटरेस्ट कम जो है उस पर कम देने को तैयार होते हैं कि अंबानी is saying कि मेरे पास तो वैसे ही बहुत पैसा है, डिमांड, लेकिन बहुत ज़्यादा लोग कह रहे हैं कि प्लीज़ हमसे पैसा लो, प्लीज़ हमसे पैसा लो, तो क्या हो रहा है कि डिमांड बहुत ज़्यादा है उसको लोन देने की, लेकिन और जो है उससे क्या हो रहा है, प्राइस अप हो रहे हैं, उनको लोग कह रहे हैं कि हम आपको ज़्यादा पैसे भी देने को तैयार हैं और हम कम इंटरेस्ट पे भी देने को तैयार हैं, ठीक है। तो ये एक ट्रेड ऑफ है बॉन्ड यील्ड्स और बॉन्ड प्राइजेज में कि अगर बॉन्ड के जो है यील्ड बढ़ती है तो उसके प्राइजेस डाउन जाते हैं, और बॉन्ड की यील्ड अगर कम होती है तो बॉन्ड के प्राइजेस जो है वो ऊपर जाते हैं, ठीक है। अब बॉन्ड यील्ड जो है वो कम हो रही है तो इसका मतलब क्या हुआ कि जो बॉन्ड के प्राइजेस हैं वो ऊपर जाएंगे, ठीक है। अब बॉन्ड यील्ड कम हो रही है, देखा जा रहा है कि आरबीआई ने इंटरफेरेंस की है इसमें मार्केट में जी-सैप के थ्रू, तो उससे क्या हो रहा है कि बॉन्ड यील्ड कम हो रही है, क्योंकि क्या कर रहा है आरबीआई, आरबीआई जो है वो डिमांड बढ़ा रहा है, आरबीआई जो है वो मार्केट से बहुत सारी सिक्योरिटीज खरीद रहा है, 1 लाख करोड़ रुपए की सिक्योरिटीज जब वो खरीद रहा है तो इसका मतलब क्या है, मार्केट में बहुत ज़्यादा सिक्योरिटीज की डिमांड है। जब बहुत ज़्यादा डिमांड हो जाती है तो जो है इंटरेस्ट रेट कम हो जाता है, ठीक है। तो ये जैसे हम देख रहे हैं bond yields is going down, RBI जो है उसने बहुत ज़्यादा परचेज किया है अप्रैल और जून क्वार्टर में, उसने और भी ज़्यादा परचेज करना है, तो उससे क्या होगा कि इंटरेस्ट रेट जो ये बॉन्ड यील्ड है वो कम हो जाएगा। अब इससे फ़ायदा किसको है? इन्वेस्टर को तो फ़ायदा नहीं है उतना, but of course yes there will be फ़ायदा, there will be जो है जो कैपिटल गेन्स है उसमें फ़ायदा होगा, लेकिन इंटरेस्ट तो उनको कम मिलेगा, ठीक है। अब चलो ये आगे देखते हैं, लेकिन इससे सबसे बड़ा फ़ायदा किसको हो रहा है? गवर्नमेंट को। गवर्नमेंट को अब कम इंटरेस्ट पर जो है वो लोन मिल जाएगा, because market में बहुत सारे लोग जो हैं वो डिमांड ज़्यादा क्रिएट हुई है, बहुत ज़्यादा जो लोग हैं वो तैयार बैठे हैं, गवर्नमेंट जब बोरोइंग करेगी तो बहुत ज़्यादा लोग उसमें इन्वेस्ट करने को तैयार बैठे हैं, इसका मतलब ये है, ठीक है।
अब फ़ायदा किसको होगा? जब बॉन्ड यील्ड डाउन जा रही है तो प्राइसेस अप हो रहे हैं, ठीक है। तो आपका जो 100 रुपये का लोन था उसको लोग 110 रुपये में भी खरीदने को तैयार हैं, इतने ज़्यादा जो है डिमांड हुई पड़ी है इस टाइम पर गवर्नमेंट बॉन्ड्स की, ठीक है, या बॉन्ड्स की बेसिकली। तो उससे फ़ायदा किसको होगा? जिसने 100 रुपये का बॉन्ड खरीदा था उसको 110 रुपये में बेचने का इस टाइम पर मौका है, तो उसको कैपिटल गेन्स का जो है वो चांस मिला है कि वो 10 रुपये कमा लेगा, चाहे उसको इंटरेस्ट कम मिलेगा, ठीक है, यील्ड जो है वो कम मिलेगी, लेकिन कैपिटल गेन्स जो है उसके लिए बढ़ जाएंगे, ठीक है। तो ये एक फ़ायदा उनको होएगा, जो इन्वेस्टर्स हैं उनको इस टाइम पर फ़ायदा होगा। अब ये बॉन्ड यील्ड जो है वो कम क्यों हो रही है? एक तो यूएस ट्रेजरी यील्ड जो है ना उसमें बहुत डिक्लाइन आया है, और इकोनॉमिक अनसर्टेनिटी की वजह से भी जो है डिक्लाइन आया हुआ है। लेकिन सबसे बड़ा रीज़न यही है जो आरबीआई ने इंटरवेंशन किया है, आरबीआई ने डिमांड बढ़ा दी है गवर्नमेंट बॉन्ड्स की। उससे क्या हो रहा है कि प्राइजेज अप हो गए हैं बॉन्ड के, क्योंकि सारे लोग खरीदना चाह रहे हैं, और गवर्नमेंट जो है वो इस टाइम पर ऐसी पोजीशन में है कि वो कह रही है कि मैं जो है मैं कम इंटरेस्ट जो दूंगी अगर तुम मेरा बॉन्ड खरीदना चाहते हो, क्योंकि तुम बहुत सारे लोग खरीदना चाहते हो, it's obvious मैं कम इंटरेस्ट पे दूंगी। अगर वही चीज़ अगर कम होती कि बहुत कम लोग खरीदना चाहते होते, people were not showing interest in government bonds, तो गवर्नमेंट को ज़्यादा इंटरेस्ट देना पड़ता, ज़्यादा यील्ड देनी पड़ती और कम प्राइस पर जो है वो बॉन्ड इशू करना पड़ता कि अगर 100 रुपये बोरो करने हैं तो उनको 90 रुपये बोरो करने पड़ते और जो है बाद में 100 रुपये पे करने पड़ते at the time of maturity. अब इसका इम्पैक्ट मार्केट्स और इन्वेस्टर्स पर क्या होगा? अब जो है इन्वेस्टर्स को जो है इससे फ़ायदा हो रहा है, ठीक है, आपको पता है, ठीक है। अब जो है रेपो रेट और जो ये बॉन्ड का जो रेट है, यील्ड है, वो दोनों में जो स्प्रेड है, जो डिफरेंस है, वो कम होएगा तो बैंकिंग सेक्टर को फ़ायदा होगा इससे, ठीक है। अब रेपो रेट जो है आपको पता है ना, जो आरबीआई जिससे जो है जिस पे लोन देता है समझ लो बैंक्स को, उसको हम रेपो रेट कहते हैं। और जो ये गवर्नमेंट बॉन्ड है इसकी यील्ड जो है वो इंटरेस्ट रेट होता है। तो जो बैंक्स क्या थे वो क्या कर रहे थे कि गवर्नमेंट सिक्योरिटीज ज़्यादा खरीदनी प्रेफर कर रहे थे, और उससे क्या होता है कि रेपो रेट जो है उसमें ज़्यादा जो वो आरबीआई में जब वो इन्वेस्ट ही नहीं कर रहे हैं बैंक्स, तो उससे क्या होगा कि आरबीआई जब रेपो रेट में कोई चेंज करेगा तो बैंकिंग सेक्टर में कोई चेंज ही नहीं आएगा, ठीक है। तो उनको यहाँ से शिफ्ट करके रेपो रेट की तरफ लाने के लिए क्या है, इन दोनों में डिफरेंस कम रखना पड़ेगा, सो that जो है गवर्नमेंट जो बैंक है उसको यहाँ पर गवर्नमेंट बॉन्ड्स में भी उतना ही फ़ायदा दिखे और रेपो रेट्स का भी उतना ही फ़ायदा दिखे, ठीक है। अगर इसमें बहुत फ़ायदा दिखेगा तो बैंकिंग सेक्टर सारा इसकी तरफ मूव होने लगेगा, रेपो रेट में वो इन्वेस्टमेंट करेगा ही नहीं, मतलब आरबीआई में जो है वो पैसा डालेगा ही नहीं, फिर आरबीआई जो है रेपो रेट के थ्रू जो है मॉनेटरी पॉलिसी का कंट्रोल नहीं कर पाएगा, ठीक है। अब इक्विटी मार्केट्स जो है वो उस पर क्या फ़र्क पड़ता है? जब बॉन्ड यील्ड्स जब नीचे जाती हैं तो इक्विटी मार्केट जो है वो बहुत अच्छा परफॉर्म करती हैं, ठीक है। और जो बॉन्ड यील्ड जब ऊपर जाती हैं तो जो है इक्विटी मार्केट जो है वो अच्छा परफॉर्म नहीं करती हैं। क्यों नहीं करती हैं? जब बॉन्ड यील्ड बहुत ज़्यादा बढ़ गया है, मतलब इंटरेस्ट ज़्यादा मिल रहा है, तो जो इन्वेस्टर है वो कहेगा कि मैं इक्विटी मार्केट में क्यों पैसा लगाऊं, वहाँ पर इंटरेस्ट ज़्यादा मिलना शुरू हो गया, तो मैं गवर्नमेंट बॉन्ड्स की तरफ पैसा लगाना शुरू करता हूँ, ठीक है। अब यील्ड गोड जब कम जा रही है तो लोग यहाँ पर इन्वेस्टमेंट जो है, जो न्यू इन्वेस्टर्स हैं वो कम आएंगे, जो इक्विटी मार्केट्स की तरफ वो ज़्यादा पर जो है वो मूव होने की कोशिश करेंगे। अब आरबीआई जो है वो क्यों यील्ड के ऊपर चेक रखना चाह रहा है? सो that government की जो बोरोइंग है, क्योंकि अब कोरोना के टाइम पर गवर्नमेंट को बहुत ज़्यादा बोरोइंग करनी पड़ेगी मार्केट से, तो जब ये यील्ड जब कम इंटरेस्ट ले आएगा मार्केट में जो है आरबीआई, तो गवर्नमेंट को कम कॉस्ट पर जो है वो बोरोइंग करनी पड़ेगी, करने को मिलेगी। 10 साल बाद जो है जो उनको पैसा लौटाना है वो 2% या 3% या 4% पर लौटाना पड़ेगा, रादर देन जो पहले सिचुएशन थी जब 8-8% या 7-7% पर पैसा लौटाना पड़ता, ठीक है। नेक्स्ट टॉपिक हमारा है पेटेंट्स एंड आईपीआर। तो ये बहुत न्यूज़ में चल रहा है कि ट्रिप्स का जो है वेवर मिल जाना चाहिए, पेटेंट्स का वेवर मिल जाना चाहिए, आईपीआर का वेवर मिल जाना चाहिए। तो इससे रिलेटेड जितनी भी टर्मिनोलॉजीज़ हैं वो आज हम सारी कवर कर लेते हैं, ठीक है। पेटेंट्स होते क्या हैं? पेटेंट्स एक ऐसा इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट का टूल है जिससे कि अगर समझ लो मैंने एक बहुत सुंदर पेंटिंग बनाई, ठीक है, अब उस पर मैं पेटेंट ले लूँगा कि मेरे जैसी ये पेंटिंग दोबारा कोई और ना बना पाए, for a specified period of time इसको कोई कॉपी ना कर पाए, ठीक है। तो गवर्नमेंट मुझे वो मोनोपोली दे देगी कि ऐसी पेंटिंग सिर्फ इसी पर्सन के पास हो सकती है for a limited pre specified time, ठीक है। मैं पेंटिंग का तो एग्जांपल जो आपको दे रहा हूँ वो वैसे डिफरेंट होता है, वो कॉपीराइट के कंटेक्स्ट में होगा, बट मैं आपको सिर्फ समझाने के लिए दे रहा हूँ, ठीक है। चलो आप एग्जाम्पल भी उसको चेंज कर लो। मैंने कोई दवाई बनाई है, ठीक है, उस पर मैंने पेटेंट ले लिया और मैंने कहा कि मैंने इस पर बहुत रिसर्च खर्च की है, बहुत मैंने दिमाग लगाया है अपना, बहुत रिसोर्सेज खर्च किए हैं, तो मैं इस पर पेटेंट करवा रहा हूँ कि कोई और जो है इसको ना बेच पाए। तो गवर्नमेंट कहेगी ठीक है, कुछ टाइम के लिए, 3 साल के लिए, 4 साल के लिए सिर्फ आपकी मोनोपोली है, सिर्फ इसको आप ही बेच सकते हो, because आपने इस पर बहुत खर्चा किया है, तो आपकी कॉस्ट भी तो कवर होनी चाहिए। तो गवर्नमेंट मेरे को पेटेंट दे देगी कि आप कुछ टाइम के लिए सिर्फ इसको आप ही बेच सकते हो, ठीक है। और दो तरह के पेटेंट होते हैं, एक होता है प्रोडक्ट पेटेंट, एक होता है प्रोसेस पेटेंट। अब प्रोडक्ट पेटेंट में क्या होता है कि जो फाइनल प्रोडक्ट, जो मैंने दवाई बनाई है, वो इस हिसाब से प्रोटेक्टेड होगी कि मैं जो है किसी और को भी मना कर सकता हूँ कि इस पीरियड के दौरान आप इसको नहीं बेच सकते, तो मतलब टोटल मोनोपोली मेरे पास है। प्रोसेस पेटेंट में क्या होता है कि जो जिस प्रोसेस से मैंने वो दवाई बनाई है उसमें थोड़ी सी अगर कोई मॉडिफिकेशन कर ले, समझ लो मैंने कोई सॉल्ट यूज़ किया है तो उस सॉल्ट को से मिलता जुलता सॉल्ट यूज़ करके कोई और उस दवाई को बनाकर बेचना चाहे तो वो बेच सकता है, ठीक है। तो ये प्रोसेस पेटेंट में थोड़ी जो है उस फाइनल प्रोडक्ट को बेचा जा सकता है किसी और पर्सन द्वारा कम रेट पर, या बेसिकली या कंपटीशन में मेरे कोई और बेच सकता है, लेकिन उसको जो मैंने प्रोसेस फॉलो किया है अपनी दवाई बनाने में उसको थोड़ा सा मॉडिफाई करना पड़ेगा, ठीक है। तो इंडिया जो है वो पहले प्रोडक्ट पेटेंट को फॉलो करता था कि मतलब मोनोपोली बन जाती थी कि मैंने दवाई बनाई है तो कोई और नहीं बेच सकता उसको।
लेकिन वो जैसे ही प्रोसेस पेटेंट की तरफ मूव हुआ 1970s में हमारा इंडियन पेटेंट एक्ट जो था उसने कहा कि प्रोसेस पेटेंट आप जो है उसकी तरफ मूव हो जाओ। उससे क्या हुआ कि जितनी जो HIV की जो ड्रग्स जो कि US बेचता था या वेस्टर्न कंट्रीज बेचती थी, तो इंडिया की कंपनीज ने सिप्ला या जैसे इंडिया के जो बेसिकली जो फार्मा कंपनीज थे उन्होंने उसमें थोड़ा सा प्रोसेस में जो है चेंज करके उन एंटी HIV drugs को जो है वो मार्केट में अफ्रीका में बेचना शुरू किया और इंडिया की जो ड्रग्स थे उन्होंने वेस्टर्न कंट्रीज़ की जो फार्मा कंपनीज़ के जो ड्रग्स थे उनको आउट परफॉर्म कर दिया और वहाँ के लोग जो है इंडिया बेस्ड जो फार्मा जो ये ड्रग्स थे उसको प्रेफर करने लगे। तो वेस्टर्न कंट्रीज़ जो थी वो जो है वो दुखी हो गई कि ये क्या मतलब हुआ कि हमारा सारा रिसर्च हुई है, इन्होंने थोड़ा सा जो है वो बस चेंज करके जो वहाँ पर बेचना शुरू कर दिया और हमारे को कॉम्पिटिशन हमारे जो है देने लग गए हैं कम रेट पर, ठीक है। तो क्या हुआ, फिर वेस्टर्न कंट्रीज़ ने दिमाग लगाया, वेस्टर्न कंट्रीज़ ने ट्रिप्स एग्रीमेंट साइन करने को कहा, WTO में वो ले गए, WTO बनाया। 1995 में ट्रिप्स एग्रीमेंट साइन हुआ कि नहीं आप जो है ऐसे कंपलसरी लाइसेंसिंग या जो आप ऐसे जो प्रोविजंस हैं मॉडिफिकेशंस करके बेचने वाले आप ऐसा नहीं कर सकते, स्ट्रिक्ट पेटेंट के रूल रहेंगे, अगर कोई जो है किसी को पेटेंट मिला है तो सिर्फ उसको वही बेच सकता है। तब इंडिया जो है वो उसने ये बेचना बंद कर दिया, ठीक है। फिर 2005 में इंडिया को अपने पेटेंट्स एक्ट में जो है अमेंडमेंट करनी पड़ी और जो है दोबारा से प्रोडक्ट पेटेंट वाली जो हमारा रजीम है उसमें वापस मूव हो गया इंडिया, ठीक है। अब कंपलसरी लाइसेंसिंग भी न्यूज़ में चल रहा है। कंपलसरी लाइसेंसिंग क्या होता है कि गवर्नमेंट जो है वो किसी पर्सन को जो है परमिशन दे सकती है कि अब मैंने जो दवाई बनाई है और मैं कह रहा हूँ मैं 3 साल तक इसको मोनोपोली बनाकर बेचूंगा because इस पर मैंने बहुत दिमाग लगाया, बहुत रिसर्च की है, तो इसको सिर्फ मैं ही बेच सकता हूँ। तो गवर्नमेंट जो है मेरी जो मेरे को लाइसेंस दे रखा है 3 साल के लिए या 4 साल के लिए, उसको गवर्नमेंट रिवोक कर सकती है अगर कोई ये कहे कि ये जो पर्सन जो दवाई बेच रहा है ये बहुत हाई प्राइस पे बेच रहा है, लोगों को जो है वो फ़ायदा नहीं मिल पा रहा है इसका, लोग जो है मर रहे हैं। वैक्सीन, जैसे वैक्सीन का केस ले लो आप, ठीक है, अगर मैं अपनी वैक्सीन का प्राइस 1 लाख रुपए कर दूं तो लोग बेचारे मरते रहेंगे और जो है क्योंकि मेरी मोनोपोली है वो ना चाहते हुए भी उनको ख़रीदनी पड़ेगी, सब कुछ जो है मेरी वैक्सीन उनको परचेज़ करनी पड़ेगी। तो गवर्नमेंट जो है उसके पास जो है बहुत सारे लोग जाएंगे जो कि बना सकते हैं वो वैक्सीन, वो कहेंगे कि ये 1 लाख रुपए की बेच रहा है, इसकी वजह से लोग मर रहे हैं, ये जानबूझ के जो है मोनोपोली बना के बैठा है, होर्डिंग कर रहा है, जान के मार्केट में उतनी जो है क्वान्टिटी लेके नहीं आ रहा सो that और ज़्यादा प्राइस बढ़े। तो गवर्नमेंट जो है उन लोगों को परमिशन दे सकती है कंपलसरी लाइसेंसिंग की, मतलब उनको परमिशन दे देगी कि आप जो है बिना उससे मेरे बिना मतलब मुझसे पूछे जो है आप बना सकते हो जो ये वैक्सीन है और इसको आप कम प्राइस पर बेच सकते हो, ठीक है। तो इससे क्या होगा कि मेरा पेटेंट जो है वो कोलैप्स हो गया, लाइसेंसिंग पीरियड से पहले ही कोलैप्स हो गया। इसको हम कहते हैं कंपलसरी लाइसेंसिंग।
अब इंडिया में ऐसे कौन से लॉज हैं जो कंपल्सरी लाइसेंसिंग को गवर्न करते हैं? इंडिया का जो पेटेंट एक्ट 1970 का जो था उसमें सेक्शन 84(1) कहता था कि अगर कभी ऐसी सिचुएशन आ गई है कि इन्वेंशन जो है वो पब्लिक नीड्स को सेटिस्फाई नहीं कर पा रही, या फिर जानबूझ के उसका प्राइस अफोर्डेबल नहीं है, बहुत महंगी है, या फिर जो है मैन्युफैक्चर जो है वो कंट्री में फुली जो है मैन्युफैक्चर नहीं हो पा रही है, तो उस केस में हम कंपल्सरी लाइसेंसिंग जो है वो इन्वोक कर देंगे और वो पेटेंट जो है उससे छीन लिया जाएगा, so that other people can manufacture that product और पब्लिक का भला हो पाए। ऐसे ही नेशनल मैन्युफैक्चरिंग पॉलिसी जो हमारी है वो भी ये कहती है कि अगर ग्रीन टेक्नोलॉजीज जो रिन्यूएबल एनर्जी जो है आपको पता है कितना इंपॉर्टेंट है हमारे कंट्री के लिए, उसमें अगर मैं कोई जो है पेटेंट करवा लूँ किसी प्रोडक्ट को और फिर उसको बहुत महंगी, अब समझ लो जैसे मैं एग्जांपल देता हूँ कि इलेक्ट्रिक कार्स हैं, उसकी बैटरी मैंने जो है वो बनाई और उसका मैंने पेटेंट ले लिया कि सिर्फ इसकी बैटरी मैं ही बना सकता हूँ, ठीक है, और फिर उस बैटरी का प्राइस मैं इतना हाई करूँ कि लोगों की जो है जो अफोर्डेबिलिटी से वो बाहर चला जाए, मतलब लोग उसको अफोर्ड ही ना कर पाएँ, ठीक है। तो गवर्नमेंट क्या करेगी, कंपल्सरी लाइसेंसिंग के प्रोविजन जो है वो इन्वोक कर देगी और मेरे पेटेंट को कैंसिल कर देगी और बाकी लोगों को अलाउ करेगी कि वो फॉर्मूला यूज़ करके उस बैटरी को बना सकें, ठीक है। तो ऐसे ही MSMEs के लिए जो है technology acquisition and development fund जो है बनाया गया है, उनको भी अलाउ किया है कि अगर कोई जानबूझकर कम जो है वो महंगे रेट बेच रहा है या कम जो है सप्लाई दे रहा है, तो आप जो है ये कंपल्सरी लाइसेंसिंग के थ्रू जो है आप मैन्युफैक्चरिंग कर सकते हो, MSMEs को ऐसा कहा गया है, ठीक है। फिर CL जो है कंपल्सरी लाइसेंसिंग ट्रिप्स का जो एग्रीमेंट है, WTO का जो ट्रिप्स एग्रीमेंट है उसके अंदर भी परमिटेड है, लेकिन किस किस केस में, नेशनल इमरजेंसीज या फिर कोई ऐसी एंटी कॉम्पिटेटिव प्रैक्टिसेस जो हैं या फिर एक्सट्रीम इमरजेंसी है, उस केस में कंपल्सरी लाइसेंसिंग परमिसिबल है। तो याद रखो जो हम कह रहे हैं ट्रिप्स में वेवर चाहिए, ट्रिप्स का वेवर चाहिए, उसके अंदर भी प्रोविजन है कि कंपल्सरी लाइसेंसिंग हो सकती है जब नेशनल इमरजेंसीज चल रही हो। तो अभी जो कोरोना की सिचुएशन है, this is a national emergency, इससे बड़ी इमरजेंसी और क्या हो सकती है, तो उसमें हम जो है कंपल्सरी लाइसेंसिंग इन्वोक कर सकते हैं, लेकिन ऑफकोर्स US को भी इन्वोक करना पड़ेगा, सो that हम जो है इंडिविजुअल कंट्रीज़ को अपनी अपनी कंट्रीज़ में कंपल्सरी लाइसेंसिंग इन्वोक करना पड़ेगा, सो that उनके वहाँ की जितनी भी फार्मा कंपनीज हैं उनका फॉर्मूला जो है बाकी लोग यूज़ कर पाएँ, ठीक है। लेकिन US, EU ये सब जो है वो चाहते ही नहीं है कि जो ये कंपल्सरी लाइसेंसिंग को इन्वोक किया जाए, वो कह रहे हैं कि नहीं ऐसा हम नहीं करेंगे, तो उसकी वजह से जो है वो भी इस टाइम पर प्रॉब्लम चल रही है। अब इंडिया की एक IPR policy भी है 2016 की, उसके अंदर भी प्रोविजंस हैं कि कंपल्सरी लाइसेंसिंग हम रिस्ट्रिक्शन उसके साथ जो है वो इन्वोक कर सकते हैं। बहुत कम जो है रिस्ट्रिक्शंस रखी हैं कंपल्सरी लाइसेंसिंग के ऊपर, मतलब कि सिर्फ पब्लिक हेल्थ इमरजेंसी, जैसे कि कोई कभी पेंडेमिक आ गई, कोई एपिडेमिक बेसिकली आ गई, तभी जो है WTO की गाइडलाइंस के तहत ही हम सिर्फ कंपलसरी लाइसेंसिंग इन्वोक करेंगे, because India में ना कंपलसरी लाइसेंसिंग जो है उसका बहुत मिसयूज़ भी किया गया है। बहुत सारी ऐसी वेस्टर्न जो फार्मा कंपनीज थी उनका फॉर्मूला जो है कंपलसरी लाइसेंसिंग इन्वोक करके जानबूझ के चुरा लिया गया और हमारी इंडियन कंपनीज जो है उन्होंने उसको मैन्युफैक्चर करना शुरू कर दिया और उनके साथ कम्पीट करना शुरू कर दिया। तो बहुत सी वेस्टर्न जो फार्मा कंपनीज है वो इंडिया में इसलिए आना नहीं चाहती because उनको डर है कि वो यहाँ पर फार्मूला उनका चोरी हो जाएगा। कंपलसरी लाइसेंसिंग प्रोविजंस जो है वो जानबूझकर गवर्नमेंट इन्वोक कर देती है, इसीलिए वो यहाँ पर आते नहीं है, ठीक है। तो गवर्नमेंट ने IPR policy 2016 में इसीलिए लॉन्च की थी और बोला था कि हम कंपलसरी लाइसेंसिंग सिर्फ बहुत ही रेयर सिचुएशंस में, जैसे एपिडेमिक वगैरह की सिचुएशंस में, पब्लिक हेल्थ इमरजेंसी के टाइम पर ही सिर्फ इन्वोक किया करेंगे, वो भी WTO की गाइडलाइंस के साथ, ठीक है। तो ये IPR policy 2016 कहती है, ठीक है। अब ऐसे ही ये इसके अंदर अलग अलग प्रोविजन है। जो IPR का जो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स की जो रजीम है वो इंडिया में DIPP, अब DIPP का जो नाम चेंज हो चुका है, डिपार्टमेंट ऑफ जो इंटरनल ट्रेड एंड इंडस्ट्री जो हमारा प्रमोशन जो ये अब चेंज हो चुका है इसका DIPP का नाम, वो अब इसका डिपार्टमेंट जो है वो इसका जो है बेसिकली नोडल एजेंसी है, ठीक है। अब WTO का ट्रिप्स एग्रीमेंट क्या है? WTO का ट्रिप्स एग्रीमेंट जो है उसका नाम है agreement on trade related aspects of intellectual property rights, ठीक है। तो ये बताता है सारी कंट्रीज जो उसकी मेंबर्स हैं इस ट्रिप्स एग्रीमेंट में कि आपको अपने IPR laws minimum किस लेवल पर बनाने हैं, ठीक है। तो मतलब आपको मिनिमम इतने स्टैंडर्ड्स तो रखने ही पड़ेंगे अपने लॉज में, उसी के बेसिस पर सारे मेंबर स्टेट्स जो हैं WTO के वो अपने कंट्री में जो है वो ये IPR के लॉज बनाते हैं। तो 1994 में इसको साइन किया गया था यूरुग्वे राउंड में, ठीक है। और ट्रिप्स जो है उसको, क्योंकि उस टाइम पर जो है कोई भी जो है एक्सेप्शन नहीं दी गई थी, तो ट्रिप्स ने 2003 में डेवलपिंग कंट्रीज के कहने के बाद जो है कंपलसरी लाइसेंसिंग के प्रोविजंस कुछ केसेस में इंक्लूड किए थे, ठीक है। क्योंकि पब्लिक हेल्थ इमरजेंसी या जो ये एक्सट्रीम इमरजेंसी के जो सिचुएशन जो है वो पहले इंक्लूड नहीं की गई थी, 2003 में इंक्लूड कर ली गई डेवलपिंग कंट्रीज़ के कहने के टाइम पर। लेकिन यूएस और यूरोप जो है वो इससे आज तक खुश नहीं है कि नहीं ये कंपलसरी लाइसेंसिंग जो है ये कभी भी इंक्लूड नहीं होनी चाहिए, किसी भी केस में इंक्लूड नहीं होनी चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट टॉपिक हमारा है यूरेनियम। तो आपको पता है अभी दो लोग जो हैं उसको उनको महाराष्ट्र की ATS ने अरेस्ट किया है। वो यूरेनियम जो है उसको बेचने की कोशिश कर रहे थे। ऑलमोस्ट 21 करोड़ रुपए का वर्थ का यूरेनियम जो है, नेचुरल यूरेनियम, उसको वो बेचने की कोशिश कर रहे थे, ठीक है। तो महाराष्ट्र ATS ने बेसिकली एक तरह से जाल बिछाया और उन्होंने खुद कंज्यूमर बन के उसको खरीदने की कोशिश की। फिर उसको जो है मतलब उनसे लेकर भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर में उन्होंने जब देखा तो सच में वो नेचुरल यूरेनियम ही था। फिर उसके बाद उन्होंने उनको, उन दोनों पर्सन्स को एटॉमिक एनर्जी एक्ट 1962 के अंदर उनको अरेस्ट कर लिया, ठीक है। अब यूरेनियम होता क्या है और उसके यूजेस क्या हैं? यूरेनियम बेसिकली नेचुरली अकर होता है सॉइल, रॉक, वाटर या फिर कमर्शियली भी एक्सट्रैक्ट किया जाता है यूरेनियम बेयरिंग मिनरल से इसको।
ये सिल्वर ग्रे मेटेलिक अपीयरेंस का होता है और ये कहाँ यूज़ होता है? जो मेडिकल प्रोसेसेस होते हैं उसमें रेडिएशन थेरेपी जो होती है उसके अगेंस्ट एक शील्ड की तरह इसको यूज़ किया जाता है कि रेडिएशन का जो खतरा है वो लोगों पे ना पड़े, इसीलिए यूरेनियम जो है उसको यूज़ किया जाता है। यूरेनियम की बहुत हाई डेंसिटी होती है, उससे क्या होता है कि जो रेडिएशन है वो जो है वो उसको पार नहीं कर पाती और जो रेडिएशन को ये एब्जॉर्ब कर लेता है। ठीक है, इसको एज अ काउंटर वेट भी यूज़ किया जाता है इन एयरक्राफ्ट्स और इंडस्ट्रियल मशीनरी में। तो जो ये लोग जो दोनों जिन्होंने चोरी करके उसको बेचने की कोशिश की है, तो उन्होंने इंडस्ट्रियल मशीनरी, वो दोनों जो है बेसिकली क्या स्क्रैप वर्कर्स थे और कुछ मशीनरी उनके पास आई थी, किसी ने बेची थी उनको, तो उस मशीनरी में पड़ा रह गया था ये यूरेनियम और उसको जब उन्होंने निकाला और उस मशीनरी में से देखा तो उसको उनको पता लगा कि ये यूरेनियम है, तो उन्होंने इसको जो है अपने कॉन्टैक्ट्स के थ्रू जो है उसको बेचने की कोशिश करी। ठीक है, तो होता क्या है कि फैक्ट्रीज जो है वो as a counter weight machines में यूरेनियम को यूज़ करती हैं because वो बहुत डेंस होता है, बहुत भारी होता है। लेकिन हमारे जो एटॉमिक एनर्जी है एजेंसीज का जो ये एक्ट है वो कहता है कि आपको यूज़ करने के बाद यूरेनियम वापस करना पड़ेगा गवर्नमेंट एजेंसीज को, लेकिन वो करती नहीं है वापस कंपनीज, और वो है वैसे का वैसे ही जो है जो मशीन को स्क्रैप जो डीलर्स होते हैं उनको बेच देती हैं। ठीक है, तो फिर ये जो स्क्रैप डीलर्स होते हैं ये मशीन जो है उसमें से यूरेनियम को निकाल के बेचने की कोशिश करते हैं, जैसा कि इस केस में हुआ, और अब ये अरेस्ट हो चुके हैं। नेक्स्ट टॉपिक हमारा है दहला डैम। तो ठीक है, तो तालिबान ने इस अफगानिस्तान के सेकंड बिगेस्ट डैम, जो दहला डैम है ये सेकंड बिगेस्ट डैम है अफगानिस्तान का, इसको जो है इसके ऊपर कब्जा कर लिया है। और ये डैम क्या है, क्या का जो है रोल क्या है, डैम जो है बेसिकली इरिगेशन जो है फार्मर्स की उसके लिए बनाया गया था। और ये हेलमंद प्रोविंस में जो है अभी रिसेंटली इसको कैप्चर किया गया है अभी, क्योंकि वहाँ पर हेलमंद प्रोविंस में जो है वहाँ पर तालिबान और जो यूएस मिलिट्री के बीच में थोड़ा सा भी डिस्प्यूट हुआ था। ठीक है, तो ये दहला डैम जो है ये अर्गंदाब डैम भी कहते हैं इसको, because ये अर्गंदाब रिवर के ऊपर बनाया हुआ है और ये शाह वाली कोट डिस्ट्रिक्ट जो है कंधार प्रोविंस का, वहाँ पर ये लोकेटेड है। ठीक है, ये सेकेंड लार्जेस्ट डैम है अफगानिस्तान का, इसके ऊपर जो है तालिबान ने अभी रिसेंटली कब्जा कर लिया है। So friends, these were our topics for today. We'll meet next time on Monday. Until then, goodbye and take care.